नमस्कार दर्शकों, बंधन समाचार में मैं हूं आपके साथ ऋचा वर्मा। खबर जिला बिजनौर के धामपुर से है,
जहां धामपुर शुगर मिल के परिक्षेत्र में पदमश्री डॉक्टर बख्शी राम द्वारा गन्ना खेतों का निरीक्षण किया गया। आपको बता दें, धामपुर शुगर मिल के संयुक्त प्रबंध निदेशक ईशान गोयल, पदमश्री डॉक्टर बख्शी राम, मुख्य कार्यकारी अधिकारी अक्षत कपूर, मिल के उपाध्यक्ष निष्काम गुप्ता, गन्ना महाप्रबंधक ओमवीर सिंह आदि के द्वारा धामपुर शुगर मिल गेट क्षेत्र के गांव उदुपुरा, कोडीपुरा, भूरापुर, गोयली व शेरकोट जोन के गांव शेरकोट, बालकिशनपुर, मिर्जापुर, नसीर दिवाला, हाफिजाबाद आदि गांव में खेतों पर पहुंचकर गन्ने की फसल में लगने वाली भयंकर बीमारी रेड रोट का निरीक्षण किया गया। इसी के साथ फसल में लगने वाले हानिकारक कीटों जैसे टॉप बोरर, दीमक, कसुआ, काली चींटी आदि का भी निरीक्षण किया गया। कुछ खेतों में रेड रोट बीमारी के लक्षण पाए गए, जहां पर किसानों व फील्ड स्टाफ को उस बीमारी की पहचान के लक्षण दिखाए गए और बीमारी से ग्रसित पौधों को जड़ से उखाड़कर बाहर निकालकर जलाया गया। उस स्थान पर ब्लीचिंग पाउडर डालकर वह खेत में हेक्सास्टॉप नामक फंजीसाइड का स्प्रे कर इस रोग को फैलने से रोकने के उपाय बताए गए। ग्राम हाफिजाबाद में किसान गोष्ठी को संबोधित किया गया, जिसमें डॉक्टर बख्शी राम ने गन्ने की फसल में लगने वाली बीमारी व हानिकारक कीटों की पहचान और रोकथाम के उपाय किसानों को बताए। किसानों को बताया गया कि यूरिया का प्रयोग सूखे खेत में सिंचाई करने से पहले ना करें। सिंचाई करने के बाद 2 या 3 दिन बाद जब पर्याप्त नमी हो यूरिया का प्रयोग करना चाहिए। ट्राइकोडर्मा के साथ किसी भी दवाई का मिश्रण नहीं करना चाहिए। सभी किसान गन्ना प्रजाति को 0118 को 150 23 व कोलक 14201 का क्षेत्र बढ़ाएं। को 150 23 को पछेती बुआई में प्रयोग करें, साथ में पोटाश की मात्रा बढ़ाकर रखें। कोलक 14201 को गहरी जल प्लावित क्षेत्र में शरदकालीन या फरवरी मार्च में अगेती बुआई करें। इसी के साथ को 0118 बहुत अच्छी प्रजाति है। इस प्रजाति में बुआई के समय बहुत कम मिट्टी डालें, बयात होने तक मिट्टी चढ़ाई ना करें। उन्होंने कहा कि यह कुछ विशेष ध्यान देने योग्य बातें हैं, इनको ध्यान में रखकर इन प्रजातियों की अधिक पैदावार ली जा सकती है।
और इसी के साथ जुड़े रहे बंधन समाचार के साथ।